दोस्तों, America ने चीन को दे दिया है अब तक का काफी बड़ा झटका। जी हां, आपको बता दें कि Taiwan को फाइनली UN में Membership मिलने जा रही है। जी हां, इस वक्त की ये काफी बड़ी रिपोर्ट निकल के आ रही है। वहीं इसी मोमेंट पर बौखलाए चीन का इस पर क्या प्रतिक्रिया आया है, इन सारी चीजों को इस वीडियो में क्रिस्टल क्लियर करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है राजीव और आप लोग देख रहे हैं टुडे HINDUSTAN NEWS। जी हाँ, फाइनली यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली में Taiwan की एंट्री होने जा रही है तकरीबन 50 सालों के बाद, जिसको लेकर एक बड़ी रिपोर्ट छपी है जो कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। जी हाँ, 50 सालों के बाद Taiwan को फाइनली UN में फिर से एंट्री मिलने जा रही है और वहीं आपको बता दें कि इस पर चीन काफी बौखला उठा है। वैसे आपको जानकारी के लिए बता दें कि 1971 में, जी हाँ, 1971 में चीन के साथ साथ Taiwan भी UN का एक मेंबर था, लेकिन चीन के दबाव के कारण, जी हाँ, आप लोग जानते होंगे कि चीन वहां पर यूनाइटेड नेशन में एक परमानेंट मेंबर है और उसके पास वीटो पावर भी है, तो उसने दुनिया भर के देशों पर यह दबाव बनाया कि Taiwan को यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली के Membership से बाहर निकाल दो, क्योंकि ओरिजिनल China हम हैं। जी हाँ, पीपुल रिपब्लिक ऑफ China, जी हाँ, चीन खुद को पीपुल रिपब्लिक ऑफ China घोषित करता है, वहीं Taiwan खुद को रिपब्लिक ऑफ China घोषित करता है। तो ऐसे में दोनों ही China ही हैं, लेकिन यहाँ पर फेक China Taiwan को घोषित करके चीन ने Taiwan को यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली से बाहर निकलवा दिया। वहीं चीन Taiwan पर यह क्लेम करता है कि Taiwan उसका एक राज्य है, एक छोटा सा प्रोविनेंस है। वहीं आपको बता दें कि यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली में एक रेजोल्यूशन पास किया गया था 2758 और इसी के अंतर्गत Taiwan को, जी हाँ, यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली से बाहर निकाल दिया गया था, Membership से निकाल दिया गया था। और फाइनली America के साथ बातचीत के बाद जी हाँ, फिर से Taiwan की एंट्री होने जा रही है यूनाइटेड नेशन के जनरल असेंबली में। जी हाँ, जी आपको बता दें कि Taiwan के जो डिप्लोमेट्स हैं वो US के डिप्लोमेट्स के साथ उच्च स्तरीय बायलैटरल टॉक्स के साथ, जी हाँ, UN के पार्टिसिपेशन को लेकर, UN में एंट्री को लेकर बातचीत की है हाल ही में। और ये भी बात स्पष्ट की है कि वो दुनिया भर के देशों को टेक इंडस्ट्री हो या किसी भी फील्ड में, जी हाँ, वो चाहे मेडिकल फील्ड हो या टेक इंडस्ट्री हो या जितने भी तरह के फील्ड हैं, उन सभी फील्ड में एक दूसरे के साथ सहयोगी के तौर पर काम करेंगे। और साथ ही साथ ये भी बात स्पष्ट की है कि दुनिया भर के देशों को जितनी हो सके वो मदद और सहयोग करेगा। वैसे दोस्तों, इस तरह के हालात बने हुए हैं जहां पर UN में, जी हां, Taiwan की एंट्री के लिए US काफी कड़ी मेहनत कर रहा है और फाइनली US Taiwan को, जी हां, UN में एंट्री दिलाने के लिए काफी हद तक सफल भी हो गया है, जिसके बाद चीन काफी ज्यादा बौखला उठा है, जिसके बाद चीन ने भी इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। जहां चीन के प्रतिक्रिया आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं। उसने कहा है कि America हमारे साथ गलत कर रहा है और अपने ही बनाए गए नियमों को तोड़ रहा है। जो रेजुलेशन UN के जनरल असेंबली में 2758 पास किया गया था, उसको तोड़कर America खुद को ही अपमानित करेगा। वहीं चीन के वन China प्रिंसिपल को काफी बड़ा नुकसान पहुंचा रहा है America, और ऐसे में America को इसको भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। वैसे दोस्तों, इस तरह से America को चीन ने धमकी भी दी है। वैसे दोस्तों, आप क्या कहते हैं इस पर चीन की इस प्रतिक्रिया को लेकर, वहीं America का Taiwan को इस तरह से UN के पार्टिसिपेशन को लेकर, क्योंकि जैसे ही Taiwan की एंट्री UN में हो जाती है तो ऐसे ही उसे पूरा विश्व एक देश के रूप में स्वीकार कर लेगा और Taiwan का UN के जनरल असेंबली में एक अपना अस्तित्व बन जाएगा, जिसके बाद जी हाँ चीन अगर Taiwan पर किसी भी तरह का एक्शन लेता है तो उसका परिणाम चीन को भोगना पड़ जाएगा। इनडायरेक्टली या डायरेक्टली Taiwan को पूरा विश्व एक देश के रूप में स्वीकार कर लेगा। वैसे दोस्तों आप क्या सोचते हैं इस बारे में नीचे कमेंट्स में अपनी ओपिनियन जरूर शेयर कीजिए। साथ ही दोस्तों अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वहीं अगर आप ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिए। मिलते हैं अगली नई रिपोर्ट में जो कि होगा आपके लिए काफी खास।